Everyone, a very good afternoon to all of you and you all are most welcome. So guys, आप सभी का literature lovers यूट्यूब में बहुत बहुत स्वागत। और आज की क्लास जो आप देख ही रहे हैं गाइस, इस क्लास में जैसा कि आपको टॉपिक दिख ही रहा होगा बेसिकली कि आज की इस क्लास में मैं आपके लिए क्या लेकर के आया हूं। तो आज की क्लास में दोस्तों मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और interesting Indian poet nissim ezekiel को। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि बहुत ही बढ़िया ये पोएट है और आपके डिफरेंट एग्जाम्स में प्रेस्क्राइब्ड है, like it may be LT exam, it may be UP PGT exam, मतलब डिफरेंट एग्जाम्स में दोस्तों आप जानते हैं कि nissim ezekiel का जो रोल है और जो मतलब इनको दिया गया है डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में। और इसी बात को दोस्तों मैंने ध्यान में रख करके ये आज की जो क्लास है ये शेड्यूल की है, सो that कि आज की क्लास में आपको बहुत कुछ लर्न करने को मिल जाए। तो अगर सब कुछ क्लियर है तो एक बार जरूर कंफर्म कीजिए और मैं भी यहां से चेक कर लेता हूं कि ऑडियो और वीडियो क्लियर है या नहीं। वैसे क्लियर ही होगा, सब कुछ क्लियर रहता है और क्रिस्टल क्लियर रहता है। तो कैसे हैं आप सभी लोग? कमेंट बॉक्स में एक बार जल्दी से या nissim ezekiel, good afternoon everyone, good afternoon, good afternoon, good afternoon. तो बिल्कुल दोस्तों आप सबका बिल्कुल बहुत बहुत स्वागत है। और आप बताएं, कोई बात हो, कोई सवाल हो, कुछ कहना चाहें तो जरूर दोस्तों आप मुझसे कह सकते हैं। क्लियर है ना सब कुछ? चलिए शुरू करेंगे दोस्तों आज की क्लास को। हाँ, अगर थोड़ा सा स्क्रीन आपको क्लियर ना दिखे तो आप एक काम कर सकते हैं, और वो क्या है कि आप अपनी स्क्रीन को थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा, है ना। तो शुरू करें गाइज आज की क्लास। और ये क्लास है आपकी nissim ezekiel पर, जो मैं लेकर के आया हूं एमसीक्यूज। एंड रियली गाइज, जो आपके लिए मैंने थंबनेल में दिया है कि ये क्वेश्चन परीक्षा में अक्सर पूछे जाते हैं। यस, बिल्कुल सही बात है कि आपके एग्जाम में दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं टाइम टू टाइम। और दोस्तों आप लर्न कर रहे हैं literature lovers यूट्यूब में और AKSRajveer के साथ। दोस्तों मैं हूं अनअकैडमी का एक educator, and on Unacademy platform guys you can join my paid courses. And yes, these are the steps. दोस्तों ये स्टेप्स आपको पूरे फॉलो करना है if you want to join my paid courses. और अगर आप पेड कोर्सेज में आना चाहते हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। एंड बाय the way, अगर आप नहीं भी ज्वाइन करना चाहते then तो अब फिर आप क्या कर सकते हैं, तो आपके लिए एक और भी बढ़िया बात है और वो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप डायरेक्टली मेरी फ्री स्पेशल क्लासेस भी देख सकते हैं। और फ्री स्पेशल क्लासेस के लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में लिंक दे रखे हैं। 24th October से स्टार्ट होगी क्लास, वन वीक के लिए डेली फ्री क्लास आपको मिलने वाली है। और कहां पर? सो अनअकैडमी द लर्निंग ऐप पर। So do not forget, install कीजिए। और अगर पेड कोर्सेज ज्वाइन करते हैं, so guys these are the benefits basically जो आपको पेड कोर्सेज में मिलने वाले हैं। We have two types of plan, one is plus and another one is iconic. And really guys, इन दोनों सब्सक्रिप्शन में से एक किसी भी सब्सक्रिप्शन को चूज कीजिए and then, then enjoy live interactive classes by India's top educators on a single platform on Unacademy, the learning app. तो जरूर दोस्तों आप एंजॉय कर सकते हैं। और कुछ स्टेप्स मैंने ऑलरेडी आपको इसीलिए यहां पर बता रखे हैं how to join and guys you know live classes आपको बिल्कुल जिसमें मजा आ जाएगा। और इस समय गाइस बेसिकली ये जो ऑफर है ये तो खत्म हो गया है, लेकिन एक न्यू ऑफर आ गया है, ये 20 तक के लिए था, तो इस ऑफर को इनवैलिड कर लीजिए। सेम ऑफर आया गाइस कि अगर आप 12 मंथ लेते हैं तो 2 मंथ का आपको फ्री गाइस प्लान मिलेगा, एब्सोल्युटली फ्री। बाकी चीजें सारी सेम है बस। तो ठीक है गाइस, वो वाला सब्सक्रिप्शन प्लान है। बाकी more detail guys, so you all are familiar, just आप मेरे नंबर पर मुझे मैसेज कर दीजिएगा। तो ये रहा दोस्तों आपका पहला question, Nissim Ezekiel is an urban poet, a village poet, a poet of lake और none of these. These are the four options and choose कीजिए गाइस राइट आंसर को और राइट आंसर लिख दीजिए फटाफट से कमेंट बॉक्स में। हरी अप, चलिए जल्दी से guys correct one answer on your hey buddies please. सबसे सारे ही पहले इनरोल कर लिए हैं, चलिए इनरोल कर लिए हैं तो ठीक है, अगर बाय the way नहीं इनरोल किया तो इनरोल जरूर कर लीजिएगा क्योंकि आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है विद those classes. मैं वो टॉपिक कवर करने वाला हूं, भरोसा कीजिए, जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे और इंपॉर्टेंट होंगे। Nissim Ezekiel, which kind of poet he is और he was? तो किस टाइप के पोएट थे आपके निसीम इज़ेकियल? राइट आंसर है गाइस इसका directly, here is the answer, he is known as an urban poet guys. इनको हम किस टाइप का पोएट कंसीडर करते हैं? अर्बन पोएट निसीम इज़ेकियल को कंसीडर किया जाता है guys. Yes, and you know he is also considered as father of post independence Indian verse.
Father of post independence Indian verse in English. Please ये वाला पॉइंट बड़ा इंटरेस्टिंग है, याद रखेंगे सभी लोग। Known as the father of Indian verse, uh, father of post independence in, uh, Indian verse in English guys. Yes, and do not forget he was a poet, a playwright, and as well as guys he was also a non-fiction writer. See, he was a poet, a playwright, a critic and broadcaster at all guys. Yes, and born so 24th of, yes, he was born on December 24th, 1924 guys. Yes. और एक नाम यहां पर दो तीन नाम और मेंशन है, T S Eliot, W B Yeats and Ezra Pound. So you know he was greatly influenced. He was greatly influenced from these figures, T.S. Eliot, Ezra Pound and W.B. Yeats. So इनसे बहुत ज्यादा greatly influenced थे आपके NISSIM EZEKIEL. So the right answer of this one question is an urban poet known as the father of post-independence Indian verse in English, and he was a poet, playwright and critic. And then T.S. Eliot, W.B. Yeats and Ezra Pound, these were the great influence on him and on his writing as well. Clear है ना सभी के लिए? बहुत ही अच्छे से गाइस क्लियर होगा बाय the way, और अगर क्लियर ना हो तो क्लियर हो जाना चाहिए या कर लेना चाहिए क्लियर गाइस। यस, ठीक है, चलिए next one question for you guys. So here is the next one question. I am going to show you the next one question. So ये रहा गाइस आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है a time to change known as, a time to change known as guys. Yes, see, a time to change is known as first collection of poetry by Ezekiel, last collection of poetry by Ezekiel, or first poem by Ezekiel, or last ballad poem by Ezekiel. A time to change. Hurry up कीजिए और आंसर सेलेक्ट कीजिए और आंसर मुझे दीजिए, है ना। आंसर सेलेक्ट करने के बाद आप आंसर किसे देंगे? मुझे को तो देंगे ना, मतलब बताएंगे आप कमेंट बॉक्स में, और कमेंट बॉक्स है मेरे हाथों में। तो जल्दी से दोस्तों आंसर कर दीजिए फटाफट करके और आंसर करते चलिए guys. Yes, thank you Sanjana, thank you and thank you all. Digital board में टीचिंग का एक अपना ही आनंद है, है ना। और ये जो मेरे अनलाइकर हैं भाई, आप तो मेरी क्लास में आके रहोगे, कब तक नहीं आओगे मेरी क्लासेस में तो आना ही पड़ेगा ना गाइस। जो, जो लोग कुछ लाइक करते हैं वीडियो को तो कुछ लोग अनलाइक भी तो करते हैं ना, तो लाइक और अनलाइक सब चलता है। और रही बात, मुझे लग रहा है मैं आज थोड़ा काला ज्यादा दिख रहा हूं, मैं इतना काला हूं नहीं वैसे, लेकिन अब मैं क्या बताऊं, मेरे कैमरे की सेटिंग मुझे काला, बट ठीक है, अच्छा कलर है, काली टी शर्ट और काला मी अच्छा लगेगा। चलिए Right answer guys, so ये है देखिए राइट आंसर, इसका भी A answer, first collection of poetry by Ezekiel. Guys, this is the very first collection of Ezekiel, guys. You know, Time to Change, A Time to Change, known as the first collection of poetry, and by whom? By Nissim Ezekiel, guys. अगर बात किया जाए तो Ezekiel का गाइस ये जो बेसिकली वर्क है Time to Change, so when it was came guys, it was came in the year 1952. 1952 guys, this is the year when the work was came, and you all are familiar. One more question is there associated with Nissim Ezekiel, and that is basically guys, yes, he was a Jewish poet. आपके different exams में, even you can see on different exam, on various exam like UGC NET, SET, and, uh, DSSB, NVS, KVS. So you have seen a question like this, you know, who among the following is known as a Jewish poet, or, uh, Nissim Ezekiel was a Jewish poet. So guys, ये वाला point जो है याद रखिएगा please. And Time to Change, first collection of poetry by Ezekiel, when it was published, 1952 it was published. Clear है? Next one question guys, so here is the next one. This is the next one question. In the poem, it's guys named, in the poem named In India, Nissim Ezekiel depicts the relationship between literature and sex, literature and environment, or literature and science, literature and war, guys. So there is a poem by Nissim Ezekiel. The title of the poem is In India. And in this poem, Nissim Ezekiel, what he basically depicted. तो आंसर आपको करना है कि क्या डिपिक्ट किया है इन्होंने। Please, these are the options and please go through the option और सेलेक्ट कीजिएगा करेक्ट वाला आंसर जल्दी जल्दी करके। हरी अप हरी अप वाला। Yes, so guys correct one answer है इस वाले क्वेश्चन का, ये वाला आंसर है guys. Yes, see the answer of the question is A. Wow, who those who selected A option, they are correct. Literature and sex, guys. Okay, so क्योंकि जो आपके NISSIM EZEKIEL हैं, he was also interested in, You know, he was also interested in topic like sex and all. So you know guys, in his poem, in his poem, uh, you can see guys, uh, yeah, named in India. So what is the basically subject matter? So he depicted relationship between literature and sex. बाकी मैं आगे भी थोड़ा सा बात करता हूं गाइस, ये यूपीएस थोड़ा ऑफ करना पड़ेगा, ये टी टी की आवाज कर रहा है। सो गाइस प्लीज जल्दी से नेक्स्ट वन क्वेश्चन आपके लिए, here is the next one, और मैं थोड़ा सा भी इसके बारे में, बैक वाले के बारे में भी बता दूंगा। या गाइस चलिए वेलकम बैक। थोड़ा सा वो, अ, लाइट पावर कट हो जाता है ना तो यूपीएस बोलने लगता है, सो यूपीएस को ऑफ करना पड़ता है। भाई मैं अकेले इंसान हूं तो अकेले ही काम करना पड़ता है ना। Now guys correct one answer, yes, Nissim Ezekiel. So he was born, Ezekiel is born British, या गाइस ब्रिटिश, अमेरिकन, स्विस और ज्यू। देखिए ये क्वेश्चन जो है बड़ा इजी है guys, so much easy it is, but मैं आपको बता दूं जितना छोटा ये क्वेश्चन लग रहा है आपको, even not only in you know lecturership exam, भरोसा कीजिए in different exam, even like NET exam, NET exam में भी गाइस आपसे पूछा गया, even in SET exam same question, even in any interest entrance exam, so ऐसा टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है like Nissim Ezekiel his birth. Answer दोस्तों आपको पता है सभी को, आंसर है इस क्वेश्चन का guys D, he was born as a Jew. He is born Jew and he was born on 16th of December 1924 and known as Indian Jewish poet guys. He was known as Indian Jewish poet and died on 9th January 2004. 2004 में गाइस इनकी डेथ हुई। 1924 he was born and you know 1924 में गाइस इनका बर्थ तो हुआ था, ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। But one thing you must remember guys, and what is that? Died in 2004. It means approximately 80 year guys, काफी लंबा ये। पिछले वाले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं थोड़ा सा गाइस, मैं पिछले वाले क्वेश्चन की भी बात करना चाहूंगा। Yes, so this one poem I was talking about in India by Nissim Ezekiel. So, you know, written in present continuous tense, and present continuous tense, this is known as Indian English, guys. Okay, Indian English. क्योंकि हम लोग ING बहुत फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं। You may notice even, you may notice in your language during, um, act of speaking, you will find that we are, uh, frequently using ing form and present continuous tense, guys, this is ing form. Got it ना? और ये इंडियन या इंडियननेस से गाइस एसोसिएटेड होता है। Got it? Yes, Indianness. And if you want to see the best example, जो इज़किल ने वर्क लिखे उनमें से बेस्ट एग्जांपल है guys, you know, party for Miss Pushpa TS. एक जो इनका वर्क है P A R T Y, party for Miss Pushpa TS, ये जो guys Miss and P U S H P A and T S guys, ये जो पोएम है ना, in this one poem you can see Indianization और इंडियननेस ऑफ इंग्लिश। ये जो वर्क है इसमें प्लीज एक बार नोटिस कीजिएगा, कभी अगर आपको मौका मिले तो जरूर गाइस देखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है the night of scorpion. ये बहुत फेमस पोएम है guys, the night of scorpion appears in the collection guys, yes, in the collection named, in which one collection the Night of Scorpion was published. Now go for it and please choose correct one answer. ये गाइस जो क्वेश्चन है ना, बात मान लीजिए बहुत ही ज्यादा पूछा जाता है, बिल्कुल बहुत ज्यादा ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है जो मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये वाला the night of scorpion को लेकर के गाइस। इस वाली पोयम को अगर आपको पता चले तो इसका गाइस समरी और डिटेल जरूर आप पढ़ें। It's my request कि आप समरी एंड डिटेल जरूर पढ़ लें इस पोएम का, because if you are a literature student तो एटलीस्ट आपको नाइट ऑफ स्कॉर्पियन के बारे में जानना ही चाहिए guys. So exact name, hymn in darkness, a time to change, none of these. So in which one collection it was published? Now guys, see the right answer of this one question. So the right answer of the question is A, the exact name. This is the collection of poems where the Night of Scorpion, this one guys, this one poem was published, the Night of Scorpion. Where guys? So in the collection name, the exact name. And exact name guys, you know, this was the fifth book of his poetry and published in the year 1965. So Night of Scorpion, when it was published? So answer is 1965 directly guys, क्योंकि ये 1965 में published हुई and, uh, you know collection that was published in 1965. So that's why guys answer is 1965, must remember please. So it was published in 1965 as it was published due to collection guys, you know. Yes, and you all are familiar, he was known as the father of modern Indian English poetry, and you know many critic, yes.
And he also received see Padma Shri guys, इनको ये भी मिला था 1988 and Sahitya Akademi Award guys, you know in 1983. Do remember guys, बिल्कुल आपको याद रखने की जरूरत है, एटलीस्ट बहुत सारे पॉइंट है। 1983, so Sahitya Akademi Award and Padma Shri in the year 1988, Night of Scorpion 1965. These all are the points you must remember on. और आपको गाइस देखिए, जब भी आप चीजों को पढ़ें तो मेरा एक ही उद्देश्य होता है कि एक पॉइंट के साथ आप मल्टीपल पॉइंट्स को लर्न करें, मल्टीपल पॉइंट्स को guys, you know like Night of Scorpion, the exact name 1965, ये भी लर्न कर लिया आपने। Then he received Padma Shri, so 1988, he received Sahitya Akademi, so Sahitya Akademi in 1983. So आपको कई सारी चीजें एक बार में याद हो जाती हैं। And please keep on repeating, जब भी लगे कि आप भूल रहे हैं so just watch the video और do note down a few points. Got it? Clear है ना सबके लिए बहुत ही अच्छे से। एंड प्लीज कितने लोगों ने शेयर नहीं किया, जितने लोगों ने लाइक और शेयर ना किया हो, सो बस आपका चैनल है, जस्ट लाइक एंड शेयर तो बनता ही बनता है, एटलीस्ट एक तो बन ही जाता है, ज्यादा ना बने। Now see the next one question guys. Yeah, the question is which among the following is not a typical Indian English poem by Ezekiel? Which one among the following is not a typical Indian English poem by nissim ezekiel? कौन सी नहीं है? तो अब गाइज आप देखें option, how the English lessons ended, first option. The Railway Clerk, this is second one option, and Goodbye Party for Miss Pushpa TS and the Patriot. Which among the following is not a typical Indian English poem by Ezekiel? Basically, um, you know, uh, nissim ezekiel, so he wrote Indian English poems. और मैंने पिछले क्वेश्चन में एक आपको क्लू भी दिया था, है ना, like using of ing form means present continuous tense. Present continuous tense, so that is popular जो इंडियंस यूज करते हैं ड्यूरिंग जब भी वो मतलब बातचीत करते हैं, लाइक that. ठीक है, चलिए आंसर कर दीजिए जल्दी से गाइस। या correct one answer of this one question. So here is the right one answer. Right one answer is A, how the English lesson ended. This is not Indian English poem by nissim ezekiel, guys. Got it? Nissim Ezekiel. How the lesson in ended, in, uh, how the English lesson ended. So this one poem was published in where? So Hymn in Darkness. Must remember guys, Hymn in Darkness. In this particular basically, uh, collection, it was published. And other things are also there. So guys, I have already written detail regarding the poem. So yeah, you may go through this one poem. और मैंने आपको एक चीज बताई थी, Indian guys, you know Indian English poem की जब मैंने बात किया था, सो और, uh, use, use of Indianness और प्रेजेंट कंटिन्यूअस फॉर्म, सो ये वाली guys, yes, see goodbye party for Miss Pushpa tears, इसकी मैंने आपसे बातचीत की थी, ठीक है ना, क्लियर। नेक्स्ट वन पर आ जाइए, hurry up guys. Here is the next one poem. So the next one, uh, poem और question, not poem. So next one question guys, yeah, background casually is written in, background casually is written in only one section, two sections, three sections or four sections. I mean, how many sections are there in Background Casually, a poem by Nissim Ezekiel? So now please select the right one answer guys and do write it on comment box, and do not forget to count कि कितने questions आप सही कर रहे हैं और क्या-क्या चीजें आपके, आपको आ रही हैं और क्या-क्या चीजें आपको नहीं आ रही हैं, एटलीस्ट आपको सीखने की जरूरत है। Okay, so guys, see, this is the question and I hope so you have given the answer. Okay, so answer of this one is, yeah guys, C is correct one answer. This one poem, Background Casually, written by, written by basically guys, you know, uh, background casually is written in होना चाहिए guys, और yes, written in only one section, or you know guys, yes, written by Nissim Ezekiel and written in how many sections are there? So there are three sections in this particular poem. It is one of the biographical poems of Ezekiel. In this poem, the poem is divided into three sections, which is a childhood, adult and old, guys. These are the three parts, means these three sections are these three sections, childhood, childhood and then adult, A D U L T and S O O D, and then old age, guys. Yes, so these are the three sections that can be seen in the poem Background Casually by Nissim Ezekiel, and it is divided into three sections, guys. Got it now? Yes. And the poem is autobiographical one. The content, the basically subject matter of the poem, so that is autobiographical one. Next one question, चलिए guys जल्दी से आ जाइए next one पर. Here is the next one. Who wrote the essay?
Naipaul's India and Mine as a reply to V S Naipaul's an area of darkness. By the way ये क्वेश्चन आप आंसर बहुत इजीली कर लेंगे, बट पता है मैं क्यों ये वाला क्वेश्चन आपके लिए लेकर के आया हूं, तो इसके पीछे भी दोस्तों देखिए रीजन है, और इसके पीछे रीजन ये है कि मैं इस पोएम को इसलिए लेकर के आया हूं क्योंकि मैं आपको एक चीज बता दूं कि कई बार आपके एग्जाम में दो क्वेश्चंस बहुत अच्छे से पूछे जाते हैं। अब इन दो क्वेश्चन से मेरा क्या मतलब है, एक तो ये एन एरिया ऑफ डार्कनेस, ये वाले को लेकर के एरिया ऑफ डार्कनेस, एक तो ये क्वेश्चन आता है। दूसरा आता है नायपॉल्स इंडिया एंड माइन, ठीक है, बड़ी बात नहीं होती कोई, लेकिन बात यहां पर जो दिक्कत आती है सबसे बड़ी, तो सबसे बड़ी दिक्कत मैं आपको बता दूं वो यहां से आती है, ऐसे यहां से कि नायपॉल्स इंडिया एंड माइन, जैसे ही हम लोग ये टाइटल देखते हैं और ऑप्शन में फटाफट वहां पर V S Naipaul, V S Naipaul guys फटाफट जब दे देता है तो हमारा जो कंफ्यूजन होता है वो सेकंड लेवल पर, मानिए डायरेक्टली गाइस हमारा जो कंफ्यूजन है वो सेकंड लेवल पर पहुंच जाता है और इसीलिए क्वेश्चन हो जाता है गलत। Area of darkness guys, okay, so area of darkness is associated with, आपने आंसर कर भी दिया है और आंसर मैं आपको दिखा भी दे रहा हूं, यस। सो देखिए जो एरिया ऑफ डार्कनेस है गाइस, या so this is the work by whom, so area of darkness is by Ezekiel, means second one option, ये तो क्लियर हो गई बात। Now see Naipaul's India and mine, ये है गाइस बेसिकली किसका वर्क, इज़ेकियल का, और बेसिकली ये वी एस नायपॉल के लिए ये रिप्लाई था गाइस, ठीक है, this was a reply to V S Naipaul, ये बात आप याद रख लीजिए, पहली चीज है ना कि ये रिप्लाई था। एन एरिया ऑफ डार्कनेस की अगर बात किया जाए गाइस, तो ये जो वर्क है this work is associated with V S Naipaul, मतलब ये वी एस नायपॉल सर का वर्क है। तो मतलब कि क्लियर हो गई बात कि यस, हम थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होंगे, हम लोग डायरेक्टली जो भी ओरिजिनल है उसी पर आएंगे और उसी को देखेंगे और उसी को समझेंगे, ठीक है ना। आ जाइए, अब थोड़ा सा आगे आएंगे और थोड़ा सा आगे आकर के और भी हम चीजों को समझने की बेहतर कोशिश करने वाले हैं, ठीक है। आ जाइए।
Next one question. So here is the next one. My job is such, no one is giving me bribe. Often quoted line, you can say guys कि this one is often quoted line कि जो आपके एग्जाम में घूम घुमा करके आ जाती है, no one giving me bribe. So these are the lines from the Patriot, Distance और रेलवे क्लर्क और none of these. Correct answer guys कि मेरी जॉब ऐसी है कि जिसमें मुझे कोई ब्राइब ही नहीं देता। भाई कौन सी जॉब है जिसमें ब्राइब नहीं मिलता? और इंडिया में ब्राइब की तो बड़ी जरूरत है भाई करप्शन के लिए, है ना। तो हम कितना भी और आप लोग कितना भी प्रयास करें पर करप्शन एंड नहीं होता कि कहीं ना कहीं, क्योंकि हम लोग करप्ट हो जाते हैं कहीं पर कुछ अपने निजी स्वार्थों को लेकर के। कई बार मतलब एक तो मतलब समझ लीजिए सोसाइटी क्या है, समाज क्या है, हम लोग हैं और हम ही में से आप में से कोई करप्ट है, इसीलिए सोसाइटी में वो करप्शन चलता रहता है। बट ठीक है, यहां पर बात आ रही my job is such no one is giving me bribe. Answer of the question is yeah guys, this one is the correct one answer. All the three works are written by basically you know जो ये वर्क हैं तो ये तो लिखे हैं किसने, इज़किल ने लिखे हैं तीनों वर्क, है ना। बट इंपॉर्टेंट पॉइंट is ये आंसर है इसका railway clerk. The railway clerk is saying my job is such, मेरी जॉब ऐसी है, no one giving me bribe, कोई भी मुझे ब्राइब नहीं देता। मतलब भाई साहब को जरूरत थी, कंडीशन नहीं देख रहे हैं अपने कंट्री की कंडीशन कुछ भी हो जाए, जेबें फुल होनी चाहिए, और अगर जेबें फुल हैं तो फिर भाई बहुत ही अच्छी बात है, और अगर जेबें फुल नहीं है तो भी बहुत ही अच्छी बात है, है ना। Yes, bride and bride, oh bribe and bride also. भैया ब्राइड मिलना तो मतलब मुश्किल मानिए, लोगों को ब्राइड तो नहीं मिल पाती है जल्दी से। ब्राइड तो सिर्फ उन्हीं को मिलती है जिनके पास सरकारी मुहर लगी होती है। सरकारी नौकरी अगर है तो फिर भाई कोई दिक्कत नहीं है, आपके घर में रिश्ते आ ही जाएंगे ब्राइब को लेकर, मतलब ब्राइड को लेके, ब्राइब को लेके नहीं। Yes, so this is the right answer. Next one question, here is the next one. See, when did Nissim Ezekiel get Sahitya Akademi Award? कब साहित्य अकादमी अवार्ड मिला? 1962 और 1986 या फिर 1983 और 1977। अब जिसकी मेमोरी होगी अच्छी और जिसने देखी होगी क्लास बिगिनिंग से, सो उनका आंसर आ चुका है या तो आने वाला है। उनका आंसर या तो आ चुका है और या फिर आने वाला है guys. Yes, and thank you so much those who are commenting कि sir congratulation for digital board. यार डिजिटल बोर्ड तो आ गया, लेकिन सच बताऊं आपका सपोर्ट नहीं मिलता है। सपोर्ट वो इस तरह से नहीं, बता रहा हूं आपको सपोर्ट कैसे नहीं मिल रहा है। सपोर्ट वो ऐसे नहीं मिल रहा है कि मतलब मुझे लगता है, मतलब ये मेरी, मेरा शक हो सकता है, ऐसा भी आप मान सकते हैं कि ये मेरा शक हो सकता है, लोग शेयर नहीं कर रहे हैं मतलब आजकल, है ना। ऐसी बात मुझे कुछ महसूस हो रही है, मेरी अंतरात्मा ने महसूस की है। अब पता नहीं कितनी सही है या कितनी गलत है, पर ऐसा फील हुआ है मुझे। ओहो, मैं सोच रहा था थोड़ा चार्ज हो जाता, मेरा फोन डिस्चार्ज हो रहा था, लेकिन कोई बात नहीं भाई, डिस्चार्ज हो जाता। So guys you know, yes, correct answer मैं इसका फटाफट दे देता हूं और सपोर्ट वाली बात कर रहा था उस पर बाद में आऊंगा। करेक्ट आंसर है देखिए इसके लिए, he got Sahitya Akademi award for latter day Psalms in 1983। और एक और अवार्ड तो मिला है उन्हें, साहित्य अकादमी अवार्ड, ये तो हो गया। एकेडमी ये A C A E D E M Y नहीं होता, एकेडमी अलग होता है गाइस, अकादमी लिखा जाता है, A K A D E M R M Y और एम आई गाइस, यस वो ये लिखा जाता है। ये तो अन अकेडमी वाला हो गया, बस समझ लीजिए थोड़ा सा। फॉर लेटर डे साम्स इस वर्क के लिए मिला था। मैं बात कर रहा था आपसे गाइस कि एक और इनको अवार्ड मिला था और मुझे लगता है कि वो जो अवार्ड है उसे बोलते हैं पद्म भूषण और पद्म श्री। जो भी अवार्ड है वो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं देख रहा हूं यहीं से डायरेक्टली, मुझे सारे कमेंट्स विजिबल है, जितने लोग उछल कूद रहे हैं सब लोग दिख रहे हैं, है ना। सो फटाफट आप बताइए कि वो साहित्य अकादमी अवार्ड के साथ साथ एक और कौन सा अवार्ड मिला है, और लाइक वाइक करते चलिएगा, ठीक है ना। चलिए so guys next one question मैं आपके लिए शो करूंगा। नेक्स्ट वन है ये वाला, Who are the two main character in Night of Scorpion? Night of Scorpion, in the Night of Scorpion by uh, Nissim Ezekiel, there are a number of characters. Villagers are there, father is there, mother is there, and you know the child is there. But other character, who are the main two, two main character guys? So देखिए इनमें से जो भी है वो आप आंसर कीजिए। I really don't know कौन है भाई कौन नहीं है। See, Richard and Zari, John and Sarah, mother and children, Sham and Lara. So you know who are the two main characters guys? इसमें हमें main characters बताना है और आप बता दीजिए main characters. Yes, Padma Shri award मिला था और वो भी 1988 में। जितने लोगों ने 1988 लिखा था उनके लिए मेरी तरफ से एक बड़ा वाला लाइक, यस बड़ा वाला लाइक। जितने लोगों ने लिखा था और जिन लोगों ने नहीं लिखा उनके लिए भी बड़ा वाला लाइक। भाई मैं किसी को निराश नहीं कर सकता, नो गाइस, मैं किसी को निराश करने वाला होता कौन हूं और मैं क्यों करूं भाई, क्यों करूं, है ना। आप लोग देख तो रहे हैं ना, एटलीस्ट लर्न हो जाएगा धीरे धीरे ही सही। चलिए So correct answer of this one question, so simple it is. यहां पर जो लीड कैरेक्टर है, main and main character mother and children, ये दो कैरेक्टर गाइस बहुत ही लीड है। आप कह सकते हैं guys you know main characters, ये दोनों मेन कैरेक्टर हैं और इंपॉर्टेंट भी है guys you know yes या इंपॉर्टेंट एज वेल गाइस। तो ये मेन कैरेक्टर आप इन्हें कंसीडर कीजिए। So you know guys, nissim ezekiel की जो पोएम है ना, nissim ezekiel वाली, तो ये पोएम नाइट ऑफ स्कॉर्पियन बहुत ही बढ़िया पोएम है, नाइट ऑफ स्कॉर्पियन गाइस। अगर ये कभी मौका मिले तो मतलब शौकिया पढ़ लीजिएगा, शौक में किसी दिन मुझे मौका मिलेगा सो मैं इस पोएम को डिटेल में पढ़ाना चाहता हूं guys. Night of scorpion, got it, sure. Presents a rural Indian village and its people, throwing light on their superstitions, temperament and outlook on life. देखिए, गांव में जब किसी को बिच्छू डंक मार देती है, है ना, सो होता क्या है उस टाइम में, जाने कितने, मतलब जाने कितने वैद, कोई आके बोलेगा अरे भैया फिटकिरी लगा लो, कोई दो चार पत्तियां लेता चल, अरे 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 अंकित यहां पे लगाओ, ये ये मजा आ जाएगा, लाइक this. कोई और भी आ सकता उसमें, अरे बोले सुनो यार अगर तुम ये खा लेते तो फटाफट सब काम हो जाएगा। कोई बोल देगा ब्लेड लो और जहां पे तुम्हें बिच्छू ने मारा उतना काट दो। मतलब आपको घर के इलाज और लोगों की सलाह, मतलब आप पागल हो सकते हैं। एक बार का इंसिडेंट है, जो एक मेरे बड़े भैया हैं, तो उन्होंने क्या किया, उन्हें मतलब, उन्होंने क्या हुआ उन्हें मतलब कि एक भैया थे बगल वाले ही, उनको बिच्छू ने मार दिया, तो वो बिल्कुल ऐसे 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 बिल्कुल कराहे जा रहे थे कि मैं मर रहा हूं, लाइक this. तो मेरे बड़े भैया जी पहुंचे वहां पर, बोले यार क्यों इतना नौटंकी कर रहे हो, क्यों इतना नौटंकी। गाइस you know उसको इतनी गुस्सा आई कि उसका वो भूल गया कि मुझे बिच्छू ने मारा है। वो डायरेक्टली खड़ा हुआ और मेरे भैया जी को दौड़ा दिया। उसने बोला, बोला रुक मैं देखता हूं तुझे। सो गाइस you know कि ये सीन बड़ा बहुत ही जबरदस्त होता है। और देखिए शहरों में थोड़ा कम निकलती हैं, पक्की फर्शें होती हैं और you know चीजें बहुत सिस्टमैटिक होती हैं। गांव में जैसे कहीं खेत से चली आई, बगल से चली आई, रास्ते से, है ना, कहीं कुछ ना कुछ ऐसा होता रहता है। तो ये जिंदगी बड़ी अच्छी होती है guys, you know. Yes, so mother and children, even you know mother को जब इसने स्टंग कर दिया, मतलब डंक मार दिया, so what mother was, what mother was expecting, she was saying oh my God, thank God that my child is spare, मतलब मेरे बच्चे को नहीं काटा इसने, इसने मुझे काट लिया।
है ना। और एक और इंसिडेंट आपको मैं बता दूं, एक और ऐसा इंसिडेंट है मेरी लाइफ के साथ। मैं छोटा सा बच्चा था, I was just a little child, छोटा सा किड, मतलब ममा की गोद वाला, एक दो साल। तो मेरी ममा खेत जाती रहती थी, खेत से काम करती थी, काफी सारी चीजें होती थी। ममा जैसे खेत जाती और खेत से जैसे, अ, गाय बैल भैंसे जो थी तो उनके लिए चारा लेकर के आती थी। तो होता क्या था बेसिकली कि जैसे जो बच्चे होते हैं तो वो तो अपना रोना धोना लगाए रहते हैं, तो मम्मा आई खेत से और वो थोड़ा सा चारा लेकर के आई थी, बैलों या पशुओं के लिए कह दीजिए। तो हुआ क्या कि मैं रो रहा था, अपना दहाड़े मार रहा था। बच्चे तो ऐसे ही रोते बेमतलब का, उन्हें कोई फर्क ही नहीं पड़ता क्या हो रहा है क्या नहीं, बट मैं रो रहा था। सो मेरी ममा आई और ममा ने मतलब अपना जो, आ, जो साड़ी उन्होंने पहनी थी तो उसी से उन्होंने मेरा मुंह पोंछ दिया और उस बिच्छू ने डायरेक्टली मेरी आंख में मारा। गाइज you know कि मेरी आंख में मारा, मुझे तो नहीं पता, मैं तो बहुत छोटा था। ममा बताती हैं कि जैसे फिर उन्होंने मेरा मुंह पोछा और जैसे ही मुझे उठाया, मतलब लार नाक एक सब रही होगी, मेरा कुछ ऐसी कंडीशन रही होगी। सो मामा ने जैसे ही उठाया, मेरी स्पीड और रोने की तेज। सो मामा ने सोचा हुआ क्या है भाई ये। सो फिर उन्होंने ऐसे झड़ाया जब अपने कपड़े को, उन्हें लगा शायद कोई कीड़ा होगा। So that was basically a scorpion. हाँ, बाद में इलाज हो गया, मैं सही हो गया और आज देखिए जिंदा भी हूं, आप सबके साथ हूं। तो ऐसी देखिए घटनाएं होती रहती। This is real incident, this is not fake कि मतलब मैं आपको ऐसे ही बता रहा हूं। ये मामा वाला जो मेरा इंसिडेंट है, this one is real and that's why I like it. I like the poem guys, you know this one night of scorpion, बड़ी पसंद आती है मुझे इसीलिए कि भाई बात सही है। नेक्स्ट वन, और उसके बाद मुझे कभी मारा भी नहीं। The poet in the poem Enterprise engaged in journey, missionary, commerce or none of these guys. There is a poem Enterprise, and Enterprise is a poem by Nissim Ezekiel. और इस पोएम में बेसिकली you know guys किसका डिस्कशन है और enterprise engaged in journey, missionary, commerce और none of these. Correct answer guys कौन सा होगा? Hurry up please. बिल्कुल सही कहा, मां ऐसी ही होती है, बिल्कुल। So guys choose correct one answer, hurry up please, hurry up, hurry up, hurry up and hurry up. जल्दी से आंसर कर दीजिए और आपका आंसर जरूर आना चाहिए guys. Yes, Okay, so correct one answer guys of this one question. So here is the right one answer. Right one answer is basically journey. Okay, yes, answer number 1 is correct.
The poet in the poem Enterprise engaged in a journey. Got it? जैसे आपकी Night of Scorpion based on a rural, rural incident. And, uh, you know guys, one more poem is there like Background Casually. So that is a poem that based on, you know, feelings of the poet in society, how he was feeling. So, you know guys, different subjects are there of different poems. Here is the next one question. So this is Ezekiel's poem Background Casually is written about, please. Ezekiel's poem Background Casually is written about. Is it about himself, about his friends, about his neighbors, or about his country? So you know guys, hurry up, जल्दी से आंसर चूज कीजिएगा, करेक्ट वाला आंसर लिख दीजिए और मजा आ जाएगा आप सभी को गाइस, है ना? Right one answer of this one question. What is the right answer? Hurry up, please, please and please. Hurry up. जल्दी से आंसर कीजिए बिल्कुल, और आंसर करते ही आपको मजा भी आ जाएगा। क्या हुआ राज? हाँ कोई अच्छा, हाँ हाँ ठीक। Okay guys, so yes, correct answer तो हमने आपको बता ही दिया होगा, नहीं बताया आइए जान लीजिए। थोड़ा सा फोन आ गया था, राजन महाजन जी का फोन था तो उठा लिया मैंने। Ezekiel's poem Background Casually is written about, तो ये आंसर है हिमसेल्फ। और हिमसेल्फ क्यों है guys? Because Background Casually written by Ezekiel tells about the struggle of the poet for identity in country, है ना गाइस? यस, बैकग्राउंड कैजुअली में जो पोएट की सफरिंग है किसके लिए है गाइस? आइडेंटिटी को लेके, स्ट्रगल। यस, ओहो, हिमसेल्फ फ्रेंड्स, या सो थोड़ा सा पेन ले लिया जाए। Yes, struggle of the poet for identity in a country where he as well as his community Jews is considered to an alien. भाई इंडिया में ज्यूज का तो मुझे नहीं लगता कि बहुत बड़ा रोल है, ये बहुत ज्यादा ज्यूज दिखते हैं भाई, हिंदू मुस्लिम सिख चल जाएंगे, है ना, जैन चल जाएंगे, बट you know ये, अ, ज्यूज एंड ऑल और क्रिश्चियंस मतलब लिमिट है एक इनकी, इनकी एक लिमिट है। एंड you know guys कि जब आप किसी सोसाइटी में रहते हैं, you are totally unknown from the society, your religion, your belief and even your pattern of living, बहुत सारी चीजें अगर आपकी अलग है तो आपको एडजस्ट करने में काफी सारी समस्याएं आती है। और वही बात दोस्तों हमें बैकग्राउंड कैजुअली में देखने को मिली। And you know in this one poem Ezekiel was sharing his experience, how he felt in society and how the people of society, they were neglecting him.
They were not giving him so much importance, and even in the society they were, uh, they were looking on them like these are the aliens. And even sometime guys identity crisis भी show किया Ezekiel ने अपनी poems में. So background casually means always background matters. What you are, from where you are, and what is your true identity, that matters. Okay, yeah. Next one question. So here is the next one question, but no guys, अब कोई क्वेश्चन नहीं है, बस इतनी सी थी ये कहानी और इतने से ही थे हमारे क्वेश्चन जो हमने पढ़े और जो हमने जानने की कोशिश की है गाइस, ठीक है ना? बिल्कुल, जो हमने जाने और जो हमने जानने की कोशिश की। अब बात आती है हमारी और आपकी कि गाइस अब क्या मैं आपसे कहूं, तो मैं एक दो बातें तो कह ही सकता हूं। कौन कौन सी बातें कह सकता हूं? तो वो मैं ये कह सकता हूं कि those who want to prepare for UGC NET exam, तो उनके लिए नया बैच मेरा स्टार्ट हो रहा है थर्ड नवंबर से। न्यू बैच थर्ड नवंबर से। NET SET, and if you are preparing for assistant professorship exam, so you can join my new course starting from 3rd of November, and where? On Unacademy platform, on Unacademy the learning app. क्या करना होगा गाइज, इसके लिए ये स्टेप्स फॉलो करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट गाइज you know point कि आपको कोड नहीं भूलना है, AKSRajveer। AKSRajveer आपको कोड जरूर अप्लाई करना है, बिना इस कोड के सब्सक्रिप्शन आपके लिए गुनाह है, है ना? So yes, just apply this one code AKSRajveer मेरे कोर्सेज को लेने के लिए। AKSRajveer गई, चाहे कैपिटल में लिखिएगा चाहे स्मॉल में लिखिएगा। Another important information, from 24th of October, I am going to start free classes for UGC NET aspirant, for, uh, uh, SET aspirant or GATE aspirant or any other exam guys. जिस भी एग्जाम की tgt pgt आप पढ़ते हैं, tgt, pgt, NVS, KVS और lt grade, 24th से गाइस डेली मैराथन होगी और टाइमिंग मैंने रखी है 5 पीएम और you know guys 24, 25 and 26 इन तीन डेट्स को 5 पीएम लूंगा और then guys 27, 28 and 29, 30. So I'm going to take class at 8 PM on Unacademy the learning app. And how to join those free classes, बस ये कोड यूज कर लीजिएगा, ये कोड आपको अनलॉक कर देगा आपकी classes. And follow these steps guys, you know ये आपको स्टेप्स फॉलो करना है। अब और एक और important information, if you are preparing for UP TGT and PGT exam और LT exam, तो LT का हमारा नया बैच चल रहा है। LT का ये अनअकैडमी पर नहीं मिलेगा आपको, LT वाला tgt और pgt ये दोस्तों अनअकैडमी पर नहीं मिलेंगे आपको, ये मेरे इंडिविजुअल कोर्सेज हैं। इसके लिए मैं यूट्यूब पर आपको प्राइवेट क्लासेस देता हूं जो सिर्फ और सिर्फ पेड स्टूडेंट्स एक्सेस कर सकते हैं। टाइमिंग है 10 AM डेली चलती है क्लास एलटी वाली। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इनरोल कर सकते हैं। अगर एलटी की फी की बात करूं तो गाइज फी है हमारी 4999, यानी कि गाइज 499 एलटी कोर्स के लिए आपको पे करना होगा एलटी। तो इसके लिए गाइज 499 और 9। tgt के लिए अगर आपको UP TGT पढ़ना है तो ओनली एंड ओनली 1500, और अगर आपको pgt पढ़ना है तो ओनली एंड ओनली 2000 रुपीज। और अगर आप ugc NET का अनअकैडमी पर लेते हैं 6 मंथ के सब्सक्रिप्शन के लिए 10,440 रुपीज आपको पे करना पड़ेगा आफ्टर अप्लाइंग कोड AKSRajveer। जब आप कोड अप्लाई कर लेंगे इसमें AKSRajveer, तो ये डिस्काउंटेड अमाउंट मैंने आपको बता दिया है। और इस समय गाइस चल रहा है ऑफर, ठीक है। अगर आप 12 मंथ लेते हैं तो 2 मंथ का आपको फ्री मिलेगा, absolutely free. So guys this is all about today's class. अब हमारी मुलाकात होगी अगली क्लास में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए और ऐसे ही वॉच करते रहिए। बढ़िया से सेशन लेकर के आऊंगा गाइस अब मैं डेली एवरी डे, क्योंकि अब है मेरे पास digital board and with digital board बहुत ही अच्छे से गाइस हम एंजॉय कर सकते हैं क्लासेस को। So thank you so much, bye guys and take care. फिर से हमारी मुलाकात होगी और तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, प्यार भरा नमस्कार। और ऐसी ही मुलाकात करते रहे आप सभी लोग। कोई भी इंक्वायरी अगर आपको करनी हो, स्क्रीन में दोस्तों मेरा नंबर चल रहा है, उस नंबर पर आप व्हाट्सएप मैसेज या कॉल कर सकते हैं और आप अपनी जो भी जानकारी आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। So thank you so much, bye guys and take care.